हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से, एक बार फिर से मैथ्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है, है ना। उम्मीद कर रहा हूं आपने रीजनिंग को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा। बारह है ना, बारहवीं की तेरहवीं है? बारहवीं नहीं है, इसमें डालो तेरहवीं। हाँ भाई, उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी ने रीजनिंग को इतना सहयोग करा है तो बिल्कुल उसी तरीके से मैथ्स को भी आप अच्छे तरीके से पढ़ाई करोगे, है ना। हाँ तो भाई बढ़िया, सभी को गुड इवनिंग है, सभी को गुड इवनिंग है, सभी को राधे राधे है भाई, है ना। और बढ़िया तरीके से हम मैथ्स की क्लास को स्टार्ट करते हैं और आप सब जानते हैं मैथ्स की क्लास में हम प्रॉफिट लॉस, प्रॉफिट लॉस पढ़ रहे हैं और प्रॉफिट लॉस में आज हमारा सेकंड टर्न है, मतलब सेकंड क्लास होने वाला है प्रॉफिट लॉस का, है ना। प्रॉफिट लॉस का सेकंड क्लास होने वाला है। उम्मीद कर रहा हूं जैसा आपने रीजनिंग की क्लास में सहयोग किया है, आप मैथ्स की क्लास में भी बिल्कुल वैसे ही अच्छे तरीके से सहयोग करेंगे, है ना। बढ़िया बात है, बढ़िया बात है ना, सब तैयार है एकदम। आयुषी ने एकदम आग वाग लगा दी, एकदम पटाखे फोड़ दे दो चार, ठीक है। चलिए चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं भाई। और हमारा है यूपीपी, ये रहा मैथ्स नंबर तेरह। तो सबसे पहले बेटा एक काम करिए कि जिन लोगों ने अभी तक लाइक ना किया हो, सबसे पहले बेटा आप लाइक कर दो और एक बार शेयर कर दीजिए, फिर से एक बार शेयर कर दीजिए। जो लोग अभी तक नहीं आ पाए हैं उन्हें भी एक बार बता दो क्लास स्टार्ट है हमारी, चल रही है। और जिन बच्चों को क्लास अगर ज्वाइन करना है, किसी भी बच्चे को अगर UP POLICE का बेसिक कोर्स लेना है तो बेसिक कोर्स लेने के लिए अभी ऑफर चल रहा है एक से दो दिन, जिसमें आपको थ्री नाइनटी नाइन में कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। और आपको करना क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ the civil India app download करना होगा प्ले स्टोर से। आप प्ले स्टोर से the civil India app download करोगे, प्रॉफिट तो बाद में होगा, अभी लॉस ही हो रहा है बेटा। अभी भी लॉस नहीं हो रहा, ना ना ना, अभी लॉस नहीं कह सकते हम। ये कह सकते हैं कि हाँ अभी न्यूट्रल है, या फिर कह सकते हैं अभी भी प्रॉफिट में ही है। जो क्लासेस चल रही है उनसे तो प्रॉफिट ही हो रहा है हमारा, लॉस थोड़ी ना हो रहा है। और अगर आपको सीख रहे हो तो वो प्रॉफिट ही है, है ना। भले ही अभी काम नहीं आ रहा लेकिन वो आगे काम आएगा, लेकिन कुछ सीख तो रहे हो ना। और जब भी तुम कुछ सीख रहे होगे तो वो प्रॉफिट में रहेगा, वो लॉस नहीं है, ठीक है। दो हज़ार तेरह कांस्टेबल में पूछा गया सवाल, पहला सवाल जो है वो दो हज़ार तेरह कांस्टेबल में पूछा गया सवाल है और बहुत ही अच्छा है, बहुत आसान है, बहुत टफ नहीं है, ठीक है, बहुत टफ नहीं है, बहुत आसान है। एक बार फटाफट सभी लोग ट्राई करिए, ठीक है, एक बार फटाफट सभी लोग ट्राई करिए बेटा। ये हम्म चलो चलो, बढ़िया वाला सवाल है, बढ़िया सा सवाल है, फटाफट एक बार सभी लोग ट्राई करिए। कह रहा अगर मैं ढाई रुपए में पेंसिलें बेच रहा हूं, अगर मैं ढाई रुपए प्रति पेंसिल की दर से बेच रहा हूं तो एक सौ दस रुपए का लाभ हो रहा है, लेकिन अगर मैं वन पॉइंट सेवन फाइव की दर से बेच रहा हूं तो पचपन रुपए घाटा हो रहा है। मुझे बताओ पर पेंसिल, पर पेंसिल आप कितना रुपया कम कर रहे हो? पर पेंसिल हम रुपया कम कर रहे हैं पॉइंट सेवन फाइव। ढाई रुपए की जगह अगर हम एक रुपए पचहत्तर पैसे के बेचे, यानी पचहत्तर पैसे कम कर रहे हैं, तो रुपया में जो फर्क आ रहा है, एक सौ दस रुपए का जो लाभ था पचपन रुपए घाटा हो गया, एक सौ दस तो वो चले गए, पचपन और चले गए, यानी कि एक सौ दस और पचपन यानी एक सौ पैंसठ रुपए का डिस्काउंट, डिस्काउंट नहीं सॉरी डिफरेंस आ गया, एक सौ पैंसठ रुपए का डिफरेंस आया। बोलो ये बात पकड़ आई है, ये बात समझ आई तुम्हें कि नहीं आई? फिर समझो, जब आप पेंसिल के रेट को ढाई से 1.75 कर देते हो, पेंसिल के रेट को ढाई से 1.75 कर देते हो, यानी रेट कम कर देते हो 0.75, जिसकी वजह से एक सौ दस रुपए का जो लाभ था पचपन रुपए की हानि में बदल जाता है। एक सौ दस रुपए का लाभ पचपन रुपए की हानि होने का मतलब है रुपया कम हो जाता है एक सौ पैंसठ। तो 0.75 का मतलब है एक सौ पैंसठ, ठीक है, हाँ जी। तो 0.75 का मतलब अगर एक सौ पैंसठ है, बच्चा आपको निकालना है कि पेंसिल का एक्चुअल में रेट क्या है, तो आप एक बराबर वैल्यू निकाल दीजिए। जैसे ही एक बराबर निकालेंगे तो 165 अपॉन में 0.75 आ रहा है। अगर आप यहां से पॉइंट हटाओगे तो ऊपर की तरफ एक दो जीरो बढ़ेंगे, यानी 100 आएगा, ठीक है। अब अगर मैं इसे कटवा लेता हूं बेटा तो ये चार बार काट रहा है और ये तीन बार काट रहा है, तीन इसे काटेगा पचपन बार, ठीक है। पचपन चौके दो सौ बीस रुपए तो तुम्हारा आंसर है वो बन जाएगा दो सौ बीस, सॉरी कितनी पेंसिल है उसके पास, तो दो सौ बीस पेंसिल्स हैं, दो सौ बीस पेंसिल्स हैं बेटा, ये हो जाएगा तुम्हारा जवाब। हाँ भाई नरेश कुमार जी, नरेश कुमार भैया स्वागत है आपका, है ना, क्लास में स्वागत है। और क्वेश्चंस को ट्राई करने की कोशिश करिए बेटा, क्वेश्चंस को ट्राई करने की कोशिश करिए, ठीक है। हाँ देखो, जिन्होंने PROFIT AND LOSS नहीं पढ़ा है तो क्लास में अगर आप जुड़े रहोगे हर रोज के रोज तो आपको PROFIT AND LOSS बात बनने लगेगी, ठीक है। क्या कह रहा है, दस परसेंट का बट्टा देने के बाद बीस परसेंट का लाभ हो जाता है। अगर सेलिंग प्राइस पर टोटल लाभ पचहत्तर सौ रुपए का है तो मार्क प्राइस बताइए। बताओ बेटा सभी लोग, है ना, सभी लोग बताइए बेटा इस सवाल को। दस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद भी बीस परसेंट लाभ हो जाता है। चलो ये सवाल जो आपने पूछा है मैं पहले इसी को बता देता हूं। दस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद भी बीस परसेंट लाभ हो जाता है, लेकिन जो कह रहा है वो लाभ पचहत्तर सौ रुपए का है तो मार्क प्राइस बताना है। प्रॉफिट जो है वो सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज का है तो मार्क प्राइस बताना है। हम्म सभी लोग बताइए बेटा, जो प्रॉफिट है वो 7500 का है तो मार्क प्राइस बताना। देखो बेटा 10% डिस्काउंट, अगर मैं मैं, मैं देखूं तो मेरे पास प्राइस होते हैं तीन, एक होता है सीपी, एक होता है एसपी, एक होता है एमपी। बोलो होता है? अच्छा जी, 10% डिस्काउंट का मतलब है एक बटा दस, मतलब अगर एमपी 10 होगा तो आपने एक का डिस्काउंट देकर 9 में बेचा होगा, बोलो कह सकते हो ना। अच्छा 20% प्रॉफिट का मतलब होता है एक बटे पांच, मतलब पांच का अगर सीपी होगा तो आपने एक का प्रॉफिट लेकर छह में बेचा होगा, हम ऐसे बोल सकते हैं। हमें बस करना क्या होता है, हमें करना ये होता है कि एसपी बराबर करना होता है। एसपी को बराबर करने के लिए ऊपर दो का नीचे तीन से गुणा करा दिया, इससे क्या होगा, ये देखो अठारह अठारह हो जाएगा, हो जाएगा ना अठारह, लेकिन ये दो से गुणा आगे हो जाएगा बीस और ये तीन से गुणा इधर हो जाएगा तो बेटा पंद्रह हो जाएगा। ये देखो कहानी, ऐसे आपको रेशियो बना लेना है, आपको रेशियो बना लेना है सीपी, एसपी और एमपी में अगर आपको प्रॉफिट दिया जा रहा है। अगर प्रॉफिट के अलावा सीपी या एमपी कुछ दिया जाता तब तो सवाल और ज्यादा आसान हो जाता, ठीक है, पर सीपी या एमपी दिया नहीं है, हमें दिया है प्रॉफिट, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, सीपी एसपी एमपी में रेशियो बनाना होगा। जैसे ही आपने रेशियो बनाया, आप मुझे बताओ यहां पे लाभ कितना हो रहा है, तीन हो रहा है, और सवाल में लाभ हो रहा है पचहत्तर सौ का, तो तीन का ही मतलब हो गया पचहत्तर सौ, तीन का मतलब हो गया पचहत्तर सौ। आपको मतलब पूछा गया अंकित मूल्य बताओ बेटा, अंकित मूल्य है बीस, यहां से बीस का आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। जैसे ही आप तीन से कटवाओगे तो ये बेटा पच्चीस बार काट रहा है, और बीस का गुणा करने पर, बीस का गुणा करने पर तीन जीरो तो वैसे ही आ रहा है और पच्चीस दूना पचास अलग से आएगा, ठीक है। ये इस सवाल का आंसर हो जाएगा बेटा, ये इस सवाल का आंसर हो जाएगा जो आप पूछ रहे हैं, ठीक है भैया अंकित जी, ठीक है भाई अंकित जी, बात पकड़ आई या नहीं आई? हाँ ठीक है, देख लो भाई, बस कुछ नहीं करना, थोड़ा सा काम करना है आपको, थोड़ा सा काम करना है। दस परसेंट डिस्काउंट दिया है तो दस का नौ करवा लिया, बीस परसेंट प्रॉफिट पांच का छह करवा लिया, एसपी एसपी बराबर कर लीजिए। जैसी बेटा एसपी बराबर करोगे तीनों का रेशियो बन जाएगा। अब जो प्रॉफिट हो रहा है वो यहां से हो रहा है तीन का, तीन का वैल्यू दिया है आपको अंकित मूल्य यानी बीस का वैल्यू पूछा है, सॉल्व कर लेंगे। बिल्कुल भाई, बिल्कुल भाई, आंसर जो है वो पचास हजार आ जाएगा। बउआ जी बिल्कुल सही जवाब बेटा है इस सवाल का आंसर, ठीक है भाई अंकित, बात समझ आ गई है ना? जिसने भी इस सवाल को पूछा था क्या उसे मेरी बात समझ आ गई? इस सवाल का आंसर दो सौ बीस लगा रहा है। और आगे चल रहे हैं बेटा अगले सवाल पे, ठीक है, आगे चल रहे हैं बेटा अगले सवाल पे। देखो ये सवाल UPSI में पूछा गया सवाल है दो हज़ार सत्रह, ठीक है, UPSI दो हज़ार सत्रह में पूछा गया सवाल है, क्वेश्चन नंबर सेकंड। फटाफट एक बार सभी लोग ट्राई करिए, ठीक है, एक बार सभी लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करिए और आंसर बताइए।
हाँ जी चलो बढ़िया बात। क्या बोल रहा है, प्रत्येक कीमत कमीज, सॉरी कमीज की जो मूल्य है वो हजार रुपए है, हम उसे दो हजार में बेचते हैं, तेरह कमीजें बेचेंगे तो बताओ कितने परसेंट का लाभ होगा। बेटा चाहे तेरह बेचो चाहे चौदह बेचो, उससे फर्क ही नहीं पड़ता। आपको फर्क इस बात से पड़ता है कि लाए कितने का बेचा कितने का। तेरह बेचो चाहे चौदह, उससे फर्क नहीं पड़ेगा। आप बताओ हजार रुपए की चीज दो हजार में बेच रहे हो, यानी हजार रुपए का फायदा ले रहे हो हजार रुपए पर, तो फायदा कितना हो रहा है तुम्हें? हंड्रेड परसेंट का फायदा हो रहा है, हंड्रेड परसेंट का फायदा हो रहा है। चाहे तुम तीन किताबें, सॉरी किताबें नहीं कमीज बेचो, चाहे तुम चार कम, कमीजें बेचो। बेटा पचास परसेंट का नहीं हुआ, ध्यान से समझो। हजार रुपए का जो कमीज था वो हम दो हजार का बेच रहे हैं ना, इसका मतलब हजार का फायदा हो रहा है किस पर, हजार पर। तो कितने परसेंट होगा यहां से? हंड्रेड परसेंट फायदा होगा बेटा, चाहे तुम कितनी बेचो उससे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। चाहे वो तेरह बोले चाहे वो चौदह बोले, उस बात से फर्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब है यहां पर थर्टीन का कोई यूज नहीं है, इस क्वेश्चन में थर्टीन का कोई यूज है नहीं, ठीक है। सिर्फ आपको हजार दो हजार से ही काम चलाना था। इस सवाल का जो आंसर लग रहा है बेटा वो हंड्रेड परसेंट लग रहा है, फिफ्टी परसेंट वाले बेटा सही आंसर नहीं है। एक बार एक बार सभी लोग आंसर चेक कर लो अपना, एक बार सभी बच्चे अपना अपना आंसर चेक कर लें। जो आंसर है बेटा वो हंड्रेड परसेंट है, फिफ्टी परसेंट नहीं है। क्लियर भाई? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सबको आंसर आ गया बिल्कुल बेटा, बात समझ आ गई। बस इतना सा सवाल था, वो केवल कंफ्यूज करने के लिए तेरह कमीजें बोल रहा है, कंफ्यूज करने के लिए उसने तेरह कमीज को और इंक्लूड कर दिया, वैसे उसका कोई खास यूज है नहीं सवाल के अंदर, ठीक। चलो बेटा आगे बढ़ो, क्वेश्चन नंबर तीन पर आओ, क्वेश्चन नंबर तीन पर आओ। क्या कह रहा है बेटा, देखो ये भी सवाल रेशियो का है। एलिस, बॉब और चार्ली। भाई एलिस, बॉब और चार्ली का मतलब है एबीसी लिख लेते हैं हम लोग, एबीसी लिख लेते हैं। कह रहा है कंपनी में भागीदार है, एक विशेष वर्ष के दौरान क्या हुआ है कि एलिस को लाभ का एक बटा तीन मिला है। एलिस को कितना मिला है? एक बटा तीन। बॉब को लाभ का एक बटे चार मिला, बाकी लाभ मिला चार्ली को, ठीक है। तो कह रहा है चार्ली को अगर पांच हजार मिले हैं तो एलिस को कितना मिला है? बेटा कुछ नहीं करना, रेशियो बना देना है। कुल मिला के लाभ मान लो चार और तीन का एलसीएम बारह मान लो। अब बारह का एक बटा तीन यानी कितना रुपया हुआ? चार। बारह का एक बटे चार मतलब कितना रुपया हुआ? तीन। अब बारह में से चार तीन सात ये हो गया, बचा रुपया कितना? पांच, वो मिला होगा सी को। ये देखो बन गया बेटा इनके प्रॉफिट का रेशियो, ये बन गया इनके प्रॉफिट का रेशियो। और सवाल में लिखा है चार्ली को मिले पांच हजार, हमारे हिसाब से चार्ली को मिल रहे पांच, तो पांच का वैल्यू अगर पांच हजार है, पूछा गया एलिस का पैसा यानी कि चार पूछा गया है, तो पांच का वैल्यू पांच हजार है, तो चार का वैल्यू बेटा सीधा सीधा तुम्हारा आंसर आएगा चार हजार। ये सवाल बेसिकली PROFIT LOSS का नहीं है, ये सवाल बेसिकली रेशियो का है, पर PROFIT LOSS के एग्जाम में या चैप्टर में पूछा गया है क्योंकि इसमें प्रॉफिट की बात कर रहा है, इसलिए मैंने यहां पे डाल लिया।
ठीक है। लेकिन अगर ध्यान से देखा जाए तो ये जो क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन आपका बेसिकली है रेशियो का, ठीक है। बिल्कुल बेटा बिल्कुल, ये क्वेश्चन बेसिकली रेशियो का है, क्योंकि आपको रेशियो ही बनाना है और रेशियो बना के सीधे सीधे डिवाइड कर देना है। इसमें PROFIT AND LOSS का कोई खास खेल है नहीं। बिल्कुल भाई बहुत बढ़िया, हाँ बेटा बिल्कुल सही है। रश्मि, रागिनी, दिव्या, देवेंद्र, अश्विनी, प्रियंका, अंकित, अंजलि, बिल्कुल आरती, सबका सही आंसर है और आंसर लग रहा है सबका बढ़िया। अगले सवाल पे चलते हैं। ये सवाल का आंसर कौन कौन बताएगा बेटा? ये सवाल का आंसर कौन कौन बताएगा? जल्दी से बताओ एक बार, एक बार जल्दी से बताओ, तुम्हारी बारी है। एक बार तुम इस सवाल का आंसर बताओ और फिर हम, फिर मैं बताऊंगा, ठीक है, फिर मैं बताऊंगा। पहले तुम बताओ, आज तुम्हारी पहले बारी है, उसके बाद फिर मेरी बारी आएगी। मैं बस देखना चाहता हूं कि कितने बच्चे हैं जो इस सवाल को लगा सकते हैं, ठीक है। मैं बस देखना चाहता हूं कि कितने बच्चे इस सवाल को लगा सकते हैं। बहुत टफ नहीं है क्वेश्चन, बहुत टफ नहीं है, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा घुमा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत टफ नहीं है, क्वेश्चन बहुत आसान है, लेकिन थोड़ा सा जो है आपको धैर्य बनाए रखना है। क्वेश्चन करते वक्त आपको धैर्य बनाए रखना है, सवाल को अच्छे से पढ़ना है, क्या दिया है क्या पूछा है इस बात पे गौर करना है, ठीक है। बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी है, जल्दबाजी नहीं करनी है बिल्कुल भी बेटा, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है। हाँ जल्दी बताओ बेटा सभी लोग, जल्दी से बताओ सभी लोग इस सवाल का आंसर, जल्दी से बताओ बेटा सभी लोग इस सवाल का आंसर, या कहो तो हम बताएं, या कहो तो हम बताएं। एक बार फटाफट बेटा तुम लोग बता दो पहले, फिर हम बताएं। मुझे लगता है कि तुम्हें एक बार ट्राई करना चाहिए, ठीक है। मैं एक बार तब तक पढ़ लेता हूं ना। अनुजा एक वस्तु को 6% लॉस पर बेचने का दावा कर रही है, लेकिन वो एक किलो की जगह पे 800 ग्राम ही तौल रही है। अच्छी बात है। चार चालीस किलो की बिक्री जब हम करते हैं तो 350 रुपए का लाभ होता है। तो एक किलो का लागत मूल्य क्या है? एक किलोग्राम का लागत मूल्य क्या है? अंकित वर्मा का 80 जवाब है और अंकित यादव का जो है वो 60 इस सवाल का आंसर है, ठीक। अश्विनी कह रहे हैं सेकंड होगा, कंपटीशन वाले कह रहे हैं भैया सी होगा, ठीक है। तो भाई <laughs> मेरे प्यारे बच्चों, है ना, इस सवाल का जो आंसर है ना ही वो 60 है, ना ही वो 80 है और ना ही वो 70 है, है ना। इस सवाल के ये तीनों आंसर नहीं है, ठीक है। कैसे लगेगा मैं, हाँ देखो लकी ने सही आंसर दिया है बेटा, लकी ने इस सवाल का सही आंसर दिया है, 50 इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ठीक है। 50 इस क्वेश्चन का सही आंसर। देखो मैं बताता हूं, जैसे मान लो 1000 ग्राम चीनी 1000 रुपए की है, 1000 ग्राम चीनी 1000 रुपए की है, वो 6% नुकसान पे बेचता है, यानी वो बेचता कितने रुपए की है, 1000 रुपए की जो चीनी है वो 6% लॉस, यानी 60 रुपए कम में बेचता है। 60 रुपए कम का मतलब हो गया 940 में बेचता है, बोलो बेचता है। अच्छा जी, लेकिन वो बी 800 ग्राम ही तोल रहा है, माने वो दे तो तुम्हें 800 ग्राम ही रहा है ना बेटा, यानी 800 रुपए के दे रहा है। तो मुझे बताओ 800 वाली चीनी वो 940 का बेच रहा है, तो प्रॉफिट कितना हो रहा है? प्रॉफिट हो रहा है 140 का। किस पर हो रहा है? 800 पे। ये देखो 940 रुपए में बेच रहा है 800 ग्राम चीनी, तो 800 फायदा हुआ 140 का 800 पे। अगर मैं इसे बोलता हूं कि यही प्रॉफिट है और मैं इसे बनाता हूं बेटा फ्रैक्शन, देखो मैं इसे परसेंट नहीं बनाऊंगा क्योंकि मैं परसेंट बनाऊंगा तो वैल्यू गड़बड़ा जाएगी। परसेंट बनाने पर क्या होगा बेटा, परसेंटेज में ये वैल्यू पॉइंट में आ जाएगी, तो मैं पॉइंट ना बना के मैं बनाता हूं फ्रैक्शन। मैंने इसे दो से कटवाया, ये बन गया सात बटे चालीस बन गया। और आपको पता है प्रॉफिट के फ्रैक्शन में नीचे होता है सीपी, ऊपर होता है प्रॉफिट। बोलो ये बात सबको पता है ना, नीचे सीपी ऊपर प्रॉफिट। अब बताओ सवाल में हमें वैल्यू क्या दिया है, 750 रुपए का प्रॉफिट, यानी वैल्यू किसका दे रहा है बेटा, 7 का। तो आपको सीधे सीधे 7 का मान दिया है 350। अगर 7 का मान 350 होगा तो 40 निकाल लेंगे तो बताओ सीपी आ जाएगा। अगर हम 40 निकाल लेंगे तो सीपी आ जाएगा, नहीं आ जाएगा? कह सकते हो कि नहीं कह सकते हैं भाई। अच्छा बताओ, अगर 7 का मान 350 है तो 40 का मान निकालने के लिए 7 से ये कटा 50 बार और 40 का गुणा करेंगे तो बेटा ये आ जाएगा तुम्हारा 2000 रुपया आ जाएगा। लेकिन ये जो 2000 रुपया आया वो कितने वस्तुओं का आया? देखो जरा सवाल में क्या लिखा है, 40 किलो बेच रहे हैं तब 350 का फायदा हो रहा है ना। मतलब जो ये 2000 रुपया है वो एक किलो का रेट नहीं है, ये एक किलो का नहीं है, ये 40 किलो का रेट है। अगर 40 किलो का 2000 है तो एक किलो का मतलब हो गया 40 का भाग लगाइए, तो यहां से एक किलो का रेट निकल आएगा बेटा 50 रुपए। 50 रुपए पर किलोग्राम का लागत मूल्य है। और यही सवाल का आंसर लग रहा है बेटा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इस सवाल का आंसर लग रहा है। देखो थोड़ा सा मैंने शुरुआत में ही कहा था कि सवाल बहुत टफ नहीं है, लेकिन आपको थोड़ा धैर्य बनाए रखना होगा और सवाल को ठीक से पढ़ना होगा। अगर आपने क्वेश्चन को ठीक से पढ़ लिया तो क्वेश्चन का जो आंसर है वो आप आसान तरीके से लगा सकते हो और थोड़े थोड़े आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो प्रॉफिट लॉस के। प्रॉफिट लॉस के थोड़े थोड़े कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आपका आंसर जो है वो जल्दी से लग सकता है। ठीक है, बिल्कुल बेटा जी, सबको मेरी बात समझ आई है? जल्दी बताओ बेटा एक बार, सबको मेरी बात समझ आई है? ना समझ आई तो बताओ, हम हरे वाले पेन से एक बार वो समझा दें, है ना।
हजार ग्राम की चीनी को छह परसेंट लॉस मैंने इतने में बेचता है, लेकिन वो तौलता 800 ग्राम ही है, मतलब 140 का फायदा लेता है 800 पे। प्रॉफिट को हमने फ्रैक्शन बनाया सात बटे चालीस, नीचे सीपी ऊपर प्रॉफिट। प्रॉफिट सवाल में दिया है, सात का मान दिया है, 40 का निकाला तो ये सीपी निकला, लेकिन ये सीपी एक का नहीं निकला है, वो 40 किलो का निकला है। अब 40 किलो का अगर ये सीपी है तो एक किलो का कितना होगा, 40 का भाग लगाया और आंसर आया 50 रुपए। बिल्कुल बहुत ही बढ़िया बात है। क्वेश्चन नंबर चार के आगे चलते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर पांच पर आसान सवाल, ये कोई टफ नहीं है। क्वेश्चन नंबर पांच जो है ये आसान सा सवाल है, है ना। फटाफट बेटा ट्राई करिए। 20 रुपए की 14 की दर से स्ट्रॉबेरी खरीद लाए और 22 रुपए में 8 की दर से बेचा है। क्या बोल रहा है बेटा देखो, 20 रुपए की 14 खरीदी, रुपया और सामान, मैंने आपको ऐसे सिखाया होगा ना, अच्छा, और 22 रुपए की 8 बेच रहा है, 22 रुपए की 8 बेच रहा है। हमारा काम क्या होता है, या तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई करा ले ऐसे, या अगर क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करा बेटा तो वस्तुएं बराबर कर लेते हैं। वस्तुएं बराबर करने के लिए मैंने क्या किया, एक काम किया, मैंने ऊपर 4 से गुणा किया, नीचे 7 से गुणा किया। इससे क्या होगा, वस्तुएं हो जाएंगी छप्पन छप्पन, बोलो हो गई बराबर, हो गई। अगर ये वस्तुएं बराबर हो गई, 1000 और 800 को अलग से निकाल कर प्रेजेंट, क्या कह रहे हो, 1000 और 800 का अलग से निकाल कर परसेंटेज सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, देख लेना अपने हिसाब से कैसे करना है। ठीक है, जो गुणा यहां किया बेटा वो आगे भी करना पड़ेगा, मतलब ये रुपया हो जाएगा 80 और 7 का गुणा करने पर ये रुपया हो जाएगा बेटा एक सौ चौवन, बोलो हो जाएगा। हाँ जी, कहानी यही है। ठीक है, अभी हमसे कह रहा है कितना परसेंट का लाभ हुआ बेटा, लाभ हमें हो रहा है, हमें लगता है चौवन और बीस चौहत्तर रुपए का, किस पर हो रहा है, 80 पर हो रहा है, कितने परसेंटेज का होगा, तो यहां से बात जो है वो प्रॉफिट परसेंट निकाल आएगा तुम्हारा। ठीक है, प्रॉफिट परसेंट निकालने के बेटा हमने बस जीरो ही कटवाया है, 740 में 8 का भाग लगा देंगे तो यहां से जो तुम्हारा आंसर है बेटा वो बानवे दशमलव पांच परसेंट बन जाएगा। क्वेश्चन टफ नहीं है, केवल कैलकुलेशन ऐसा दिया है कि वो डायरेक्ट बात बन नहीं रही है। ठीक है, क्वेश्चन जो टफ है, टफ नहीं है, कैलकुलेशन उन्होंने ऐसा दिया है कि आपको थोड़ा करना पड़ रहा है। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन बहुत आसान है, कॉन्सेप्ट आपको खूब सिखाए गए क्लासेस में भी, ऑनलाइन क्लासेस में भी, सभी तरह की क्लासेस में इस तरह के कॉन्सेप्ट खूब सिखाए जा चुके हैं। ठीक है, हमारा काम होता है वस्तुएं बराबर कर लेना। जैसे ही आप वस्तुएं बराबर करोगे तो सीपीएसपी निकल आएगा, और जब से बड़ा सीपीएसपी निकल आएगा तो लाभ हानि भी निकल आएगा, है ना। सीपीएसपी निकल आएगा तो मेरे प्यारे बच्चों लाभ और हानि भी निकल आएगा। बोलो भैया, सबको मेरी बात क्लियर हो गई है? चलिए बताओ बेटा, सभी को मेरी बात क्लियर हो गई है कि नहीं हो गई है?
हाँ ठीक है, सभी लोगों का आंसर आ रहा भैया सी। प्रियंका, अंकित, रागनी, श्रेया, बउआ, प्रतीक, रश्मि। बढ़िया बेटा, बढ़िया बात है, बढ़िया बात है। ऑप्शन सी इस सवाल का सही आंसर लग रहा है। चलो आगे वाले सवाल पे चलते हैं, आगे एक और सवाल पर चलते हैं। ये भी ठीक ठाक सा सवाल लग रहा है मुझे, मतलब बहुत टफ ये भी नहीं है, है ना, मीडियम लेवल के सवाल है सारे के सारे, सारे के सारे मीडियम लेवल के सवाल है, बहुत टफ सवाल नहीं है, ठीक है, बिल्कुल बेटा। और पुलिस के एग्जाम में कोई बहुत टफ सवाल आएंगे भी नहीं बेटा, मीडियम लेवल के ही सवाल आएंगे, ठीक है। पुलिस के एग्जाम में टफ सवाल नहीं आएंगे, एक मीडियम लेवल तक के सवाल आते हैं, तो आपको मीडियम लेवल तक के सवालों की प्रैक्टिस करके जाना है, ठीक। चलो चलो भाई बढ़ो आगे, इस सवाल को लगाओ। मोबाइल फोन और घड़ी की जो लागत मूल्य है वो तीन अनुपात चार में है। विक्रय मूल्य का अनुपात क्या होगा अगर मोबाइल फोन को 20% लाभ पर बेच दें, घड़ी को 20% हानि पर बेच दें? कोई दिक्कत नहीं भैया। तो हम लिख रहे हैं मोबाइल और घड़ी को हमने जीएच लिख लिया, देखो ऐसे करके। हमें ज्यादा अंग्रेजी आती नहीं, हमें तो ऐसी हिंदी वाली आती है जी, घड़ी, ठीक है। अच्छा जी, इनका जो सीपी है वो तीन अनुपात चार में, क्रय मूल्य जो है वो प्यारे बच्चों तीन अनुपात चार में है। तीन अनुपात चार में हमने काम किया, अनुपात हटा दिया, जीरो बढ़ा दिया। मैंने कहा ये तीस और चालीस है, मोबाइल तीस रुपए का, घड़ी चालीस रुपए का, ऐसे मान लेते हैं, ठीक है। अगर मोबाइल तीस रुपए का है तो मोबाइल को बीस परसेंट लाभ पर बेच रहे हैं बेटा, मोबाइल पर बीस परसेंट का लाभ ले रहे हैं, तो भैया तीस का बीस परसेंट निकालो और जोड़ दो, यानी छह रुपए का लाभ लेकर हम कितने का बेचेंगे बेटा, छत्तीस का बेचेंगे ना। अच्छा जी, घड़ी को 20 परसेंट हानि पर बेचा गया है बेटा, 40 में 20 परसेंट हानि, 40 में 20 परसेंट हानि यानी आठ रुपए का हानि लेकर बेचेंगे, कितने के बेचेंगे बेटा, बत्तीस का बेचेंगे। यही तो बन गया सेलिंग प्राइस, और सेलिंग प्राइस का ही रेशियो पूछ रहा है भाइयों, इसका मतलब ये मेरे ख्याल से बन जाएगा नौ और आठ। सेलिंग प्राइस का रेशियो जो है बेटा वो नाइन इस टू एट आ जाएगा। नाइन इस टू एट का मतलब है ऑप्शन डी सही आंसर है, ऑप्शन डी सही आंसर। हाँ भाई सबका आंसर आ चुका है, बढ़िया बढ़िया बात है, सभी बच्चों का आंसर आ चुका है नाइन इस टू एट। बिल्कुल ऐसा करना है बेटा, इसमें कोई खास बहुत बड़ी बात नहीं है, आपको रेशियो हटाना है, जीरो बढ़ा के सॉल्व कर लेना है, ठीक है। रेशियो हटाना है, जीरो बढ़ा के सॉल्व करना है और बाद में एसपी का रेशियो बना डालना है, ठीक है। अरे समझ गए बउआ, इतनी बात समझ आ गई या नहीं आ गई, है ना, बढ़िया बात। चलो आगे बढ़ते जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर छह के बाद बेटा क्वेश्चन नंबर सात पर। क्वेश्चन नंबर सात में कह रहा है गीता एक वस्तु के विक्रय मूल्य का चार बटे पांच पर खरीद लाई और विक्रय मूल्य से पंद्रह परसेंट ज्यादा में बेच आई, तो क्यों क्यों ना हम विक्रय मूल्य मान लें। विक्रय मूल्य मान लो बेटा सौ रुपए, इस सौ रुपए का चार बटे पांच यानी वो अस्सी में खरीद लाई है, है ना, और विक्रय मूल्य से पंद्रह परसेंट ज्यादा यानी एक सौ पंद्रह में बेच रही है।
बोलो यही तो कहानी है। वो 80 में खरीद लाई, 115 में बेच आई, बिल्कुल बढ़िया बात है। 80 में खरीद लाई, 115 में बेचे, फायदा कितना हुआ? फायदा हुआ 35 का। 80 पर कितने परसेंट? 35 का फायदा 80 पर कितने परसेंट है, इसे आप सॉल्व करवा लीजिए। 35 का फायदा 80 पर कितने परसेंट है मेरे प्यारे बच्चों, हमें यहां पर 7, अगर मैं 5 से कटवाऊं, 5 से कटवाने पर यह कटेगा बेटा 7 बार और ये कटेगा 16 बार, है ना। तो सात बटे सोलह दिख रहा है, एक बटे सोलह बेसिकली बेटा लगभग छह परसेंट होता है। सात बटे सोलह लगभग बयालीस परसेंट के आसपास आएगा, बयालीस तैतालीस परसेंट आंसर आ जाएगा, बयालीस या तैतालीस परसेंट के आसपास आंसर आएगा। और मैं चेक करूं इसमें से तो कहीं ना कहीं ये आंसर जो है वो हमें दिख रहा है बेटा तैतालीस दशमलव सात पांच, ठीक है, 43.75 आंसर दिख रहा है। क्योंकि हमें पता है कि एक बटे सोलह जो होता है वो छह एक बटे चार होता है, लगभग छह परसेंट होता है। एक बटे सोलह लगभग छह परसेंट होता है, तो सात बटे सोलह जो होगा वो सात गुना हो जाएगा, तो छह सत्ते बयालीस परसेंट के आसपास वाला आंसर आएगा, बयालीस परसेंट से थोड़ा ज्यादा वाला आंसर आएगा, बस ये समझ लो आप, है ना। तो बेटा बयालीस परसेंट से थोड़ा ज्यादा वाला आंसर का मतलब क्या हो गया, ऑप्शन डी लगा देंगे हम लोग फिर। बिल्कुल बेटा दिव्या, ऑप्शन नंबर डी तुम्हारा आंसर आ गया, है ना। लेकिन दिव्या अभी तुम्हारी स्पीड स्लो है, थोड़ी सी स्पीड और बढ़ाओ बेटा आप, ठीक है। आपकी स्पीड अभी स्लो है, बाकी लोग देखो थोड़ा सा तेज आंसर देते हैं, पर आपका आंसर सबसे लास्ट में आता है, ठीक। चलो बढ़िया बात है। क्वेश्चन नंबर आठ पर चलिए बेटा, क्वेश्चन नंबर आठ पर चलिए। ये वाला बताओ, ये तो हमें लगता है एलिगेशन का सवाल लग रहा है। मैं पचास किलो गेहूं है जिसका भाग पंद्रह परसेंट, एक भाग पंद्रह परसेंट लाभ पर, दूसरा आठ परसेंट हानि पर बेचा है, इसका कुल मिला के बारह परसेंट का टोटल लाभ हुआ है। तो जो हानि पर बेचा है वो कितना किलो है? जो हानि पर बेचा है वो कितना किलो है? बेटा अंकित क्या समस्या हो गई? इसमें कुछ खास बात नहीं है बेटा। विक्रय मूल्य सौ मान लिया, सौ के चार बटे पांच में खरीदा है, पंद्रह परसेंट ज्यादा में बेचा है, तो फायदा कितने का हो रहा है बेटा? पैंतीस का फायदा हो रहा है। अस्सी पर कितने परसेंट है, सॉल्व करवा लेंगे तो आंसर आ जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर आठ, सभी लोग एक बार बताओ बेटा, सभी लोग एक बार फटाफट ट्राई करो। क्वेश्चन नंबर आठ एक बार सभी लोग ट्राई करो, है ना। तुम लोग कैसे सुस्त हो गए बेटा, सुस्त कैसे हो गए? फटाफट एक बार आंसर बताओ, सुस्त बिल्कुल नहीं होना है, फटाफट बेटा आंसर बताओ जल्दी से बेटा। कोई बात नहीं दिव्या बेटा, लगी रहोगे तो एक दिन जरूर करने लगोगी, है ना, एक दिन तुम जरूर करने लगोगी, ये मेरा वादा है। लेकिन होप मत छोड़ना और करना बिल्कुल मत बंद करना, ठीक है बेटा। इस सवाल को हम लगाएंगे एलिगेशन से। आप बताओ जो पहला हिस्सा है वो पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा है, दूसरा हिस्सा जो है वो आठ परसेंट घाटे में बेचा है, दोनों को मिलाकर बारह परसेंट का लाभ हो रहा है। अगर मैं ऐसे घटाता हूं तो यहां तो तीन आ जाएगा, लेकिन यहां घटेगा नहीं बेटा, ये जुड़ जाएगा। इसका मतलब रेशियो क्या बन रहा है बेटा, बीस अनुपात तीन में। जो क्वांटिटी है वो बीस अनुपात तीन में डिवाइड कर देनी है, क्वांटिटी बीस अनुपात तीन में डिवाइड करनी है। अच्छा, आपको हानि वाली क्वांटिटी चाहिए यानी तीन वाली चाहिए, तो भैया किसको डिवाइड करना है हमें, पचास किलोग्राम हमारे पास था ना, उसमें से तीन वाला क्वांटिटी चाहिए और बटे में दोनों को जोड़कर तेईस आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये आ जाएगा बेटा एक सौ पचास बटा तेईस, और तेईस छक्का एक सौ अड़तीस हमें पता है, तेईस छक्का एक सौ अड़तीस, लगभग सिक्स पॉइंट में आंसर आएगा, सिक्स पॉइंट समथिंग में आंसर आएगा, तो हम ऑप्शन बी लगा देंगे। सिक्स पॉइंट समथिंग में आंसर आएगा बेटा, तो हम ऑप्शन नंबर सेकंड लगा देंगे। है थोड़ा सा बेटा लकी देख लो एक बार, एक बार बेटा लकी जो है एक बार देख लो बेटा क्या करना है। आपको बीस अनुपात तीन में डिवाइड करना है पचास को, तो जब हम तीन हमें निकालना है हानि वाला यानी ये वाला, तो तीन रेशो निकालना है, बटे में दोनों को जोड़कर आएगा, ऊपर एक सौ पचास आ रहा है और तेईस छक्का एक सौ अड़तीस होता है। हाँ ठीक है, मतलब हमने ठीक किया है। तो बेटा इस सवाल का आंसर सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है क्या? कुछ लोग सेवन पॉइंट फाइव भी बता रहे हैं, ऑप्शन सी भी बता रहे हैं सेवन पॉइंट फाइव। हानि पर बेचा गया जो भाग है, हानि पर बेचा गया जो भाग है वो कितना किलोग्राम का है? एक बार फिर से देखकर ट्राई कर लो बेटा, मुझे लगता है मैंने आठ, बीस और पंद्रह किया तो ठीक ही है बेटा, कुछ गलत तो है हुआ, हुआ नहीं है। पंद्रह परसेंट लाभ, आठ परसेंट हानि, बारह परसेंट लाभ किया तो ठीक है बेटा, ठीक है। ऑप्शन बी हम मान के चल रहे हैं। बाकी जिन लोगों को सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है एक बार फिर से बेटा चेक करो, एक बार फिर से चेक करो और फिर देख के बताओ क्या आपका सही आ रहा है कि गलत आ रहा है, कि क्या सब समस्या क्या है, ठीक है। मैच क्यों नहीं कर रहा आंसर? अच्छा, तीन का मल्टीपल होगा, तीन से वैसे गुणा तो हुआ है, है ना, लेकिन ये देखो 6.52 भी एग्जैक्ट आंसर नहीं है, इसके आगे और भी पॉइंट है। हाँ, तो 6.52 भी एग्जैक्ट आंसर नहीं है, उसके आगे और भी ये पॉइंट में आंसर है बेसिकली, है ना, पॉइंट में आंसर है, इसलिए ऐसा है कहीं ना कहीं। ये वाला बताओ बेटा, ये अच्छा सवाल है। देखो, अगर वस्तु का लागत मूल्य पर 20% का लाभ हुआ है तो बताओ विक्रय मूल्य पर लाभ कितने परसेंट होगा? लागत मूल्य पर 20% का लाभ हुआ है तो विक्रय मूल्य पर कितना लाभ होगा?
बताओ, लागत मूल्य पर 20 परसेंट का लाभ है तो विक्रय मूल्य पर कितना लाभ है? तो भाई ये बड़ी आसान सी बात है। आप बताओ सीपी अगर हम 100 मान लें और प्रॉफिट 20 का ले लें तो एसपी हो जाएगा हमारा 120 हो जाएगा ना। हमसे कह रहा है ये 20 का प्रॉफिट विक्रय मूल्य पर बताओ, तो 20 का प्रॉफिट 120 पे निकाल देंगे फटाक से, और यहां से तुम्हारा एक बटा छह तुम्हें दिख ही रहा होगा, आंसर सोलह दो बटा तीन परसेंट आ जाएगा। सोलह दो बटा तीन परसेंट, sixteen point six six percent बेटा, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट आएगा। अगर अगर लागत मूल्य यानी कि क्रय मूल्य पर लाभ 20 परसेंट है, क्रय मूल्य पर लाभ 20 परसेंट है तो अंकित विक्रय मूल्य पर यही लाभ बेटा सोलह दो बटा तीन परसेंट का होगा। विक्रय मूल्य पर यही लाभ सोलह दो बटा तीन परसेंट का होगा। आगे बढ़ो, अच्छा सा सवाल था ये वाला लगाइए बेटा। 750 रुपए में बेच रहे हैं, पच्चीस परसेंट मुनाफा हो रहा है। अगर विक्रय मूल्य को चार परसेंट कम कर दिया जाए तो मुनाफा कितने परसेंट होगा? तो इसमें अगर मैं गौर से क्या कह रहा है बेटा, 750 में बेच रहे हैं, पच्चीस परसेंट मुनाफा हो रहा है, विक्रय मूल्य को चार परसेंट कम कर दें तो मुनाफा कितने परसेंट कम हो जाएगा? मुनाफे में कितने परसेंट की कमी आ जाएगी? बेसिकली ये नहीं पूछ रहा होगा, ये पूछ रहा होगा मुनाफा अब होगा कितना। कमी तो बेटा वहीं तक कमानी चाहिए। चलो कोई बात नहीं, एक बार चेक कर लेते हैं, एक बार हम चेक कर लेते हैं बेटा कि मुनाफे में कमी एक्चुअल में आई कितनी। ठीक है, देखो भाई अगर हम ऐसे बोल लें, अगर मैं देखो इस सवाल को रुपए से भी लगा सकता हूं, परसेंटेज से भी लगा सकता हूं। इस सवाल को आप रुपए और परसेंटेज दोनों से ही लगा सकते हैं, है ना। ध्यान से देखो, अगर मैं इसको परसेंटेज से लगाऊं, अगर मैं इसे परसेंटेज से लगाऊं तो मैं कहूंगा सर 100 परसेंट वाले सामान को 25 परसेंट लाभ यानी कि 125 में बेच रहा है, बेच रहे हैं। लेकिन कह रहा है विक्रय मूल्य को चार परसेंट कम कर दो। बेटा विक्रय मूल्य को चार परसेंट कम कर देंगे तो मैं इस विक्रय मूल्य का चार परसेंट निकालूंगा और कम कर दूंगा। मतलब ये हुआ कि एक परसेंट वन पॉइंट टू फाइव, दो परसेंट हो गया ढाई, तो चार हो गया बेटा पांच। तो इसका मतलब विक्रय मूल्य एक्चुअल में पांच परसेंट कम होने के बाद एक सौ बीस हो जाएगा। माने नया जो लाभ होगा, नया लाभ अब तुम्हें एक सौ बीस परसेंट, सॉरी बीस परसेंट का मिलेगा, नया लाभ तुम्हें बीस परसेंट का मिलेगा। लेकिन सवाल बेसिकली पूछ रहा है मुनाफे में कितने परसेंट कमी हो जाएगी। मुनाफा पहले पच्चीस परसेंट का था, अब बीस परसेंट का है, कमी पांच परसेंट की हुई है। बेटा पांच परसेंट तो आंसर नहीं है। इसका मतलब इसमें बेसिकली ये कमी नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहा है अब मुनाफा कितने परसेंट होगा, ये ऐसा पूछ रहा है। ये मुनाफे में कमी नहीं पूछ रहा है, अब मुनाफा कितने परसेंट होगा बेसिकली ये पूछ रहा है। तो आंसर हम यहां से 20 परसेंट लगाएंगे। बेटा देखो अगर ये मुनाफे में कितने परसेंट की कमी हुई है ये पूछ रहा होगा तो हम हाँ नहीं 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 नहीं, हाँ ठीक पूछ रहा है, हम ही गलत समझ रहे हैं बेटा, वो ठीक पूछ रहा है। पहले मुनाफा कितना हो रहा था बेटा? पहले मुनाफा हो रहा था 25% का, अब मुनाफा कितना हो रहा है? अब मुनाफा हो रहा है बेटा 20% का। तो कमी कितनी हुई है? कमी 5 की हुई है, 25 में से कितने परसेंट? बेटा यहां से जो आंसर लग रहा है वो 20% लग रहा है, वो ठीक पूछ रहा है। मतलब मतलब यह है कि वो आपसे पूछ रहा है कितने परसेंटेज की मुनाफे में कमी हो गई है, तो आंसर जो है वो 20% लगाएंगे। ये वाला 20 आंसर नहीं लगेगा बेटा, ये वाला 20 आंसर नहीं लगेगा। ये वाला 20 तो ये बता रहा है कि अब मुनाफा 20% का हो रहा है, पहले 25% का हो रहा था, अब 20% का हो रहा है, है ना। तो ये वाला 20 आंसर नहीं है बेटा। आंसर ये कह रहा है कि पहले 25 का हो रहा था, अब 20 का हो रहा है, तो कितने परसेंट कमी हुई? तो कमी बेटा हुई 20% की। हाँ तो ये वाला आंसर लगाना बेटा, जल्दबाजी में गलत मत लगाना। फिर से कह रहे हैं वर्दी बैच तीन सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा, कृपया एक लेके परचेज करके तैयारी शुरू करें। क्वेश्चन नंबर 11 पे आओ। एक रुपए में 30 चॉकलेट खरीद के लाया, 20% लाभ लेना, कितनी बेचे? तो ये आपको करा चुके हैं पहले से बेटा। 30 को लिखवा लो, खरीद के लाया है मतलब 100 से गुणा करो, 20% का लाभ मतलब 120 से भाग लगाओ, ठीक है। ये 5 बार कट रहा है, ये 6 बार कट रहा है, 6 से बेटा इधर भी कटेगा 5 बार, गुणा करते ही बेटा आ जाएगा 25 बेचे, 25 चॉकलेट बेचे। अगर एक रुपए की 25 बेचेंगे 20% का लाभ होगा। हाँ देखो एसपी में 4% कमी करी गई, 750 में 4% कम कर देंगे, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है, ये बात बेटा बिल्कुल सही है। आप अगर 750 से लगा रहे हैं तो भी तो लगा सकते हैं, मैंने परसेंटेज से लगाया था, मैंने परसेंटेज से लगाया, आप 750 से भी लगा सकते हो। देखो बेटा कैसे, 750 में बेचा है, 25% लाभ हुआ है, तो यहां से जब मैं 100% निकालूंगा तो सीपी निकल आएगा 600 रुपए का, यानी कि पहले लाभ कितना हो रहा था 150 का, पहले लाभ हो रहा था बेटा 150 का, अभी कह रहा है 4% कम कर दो, तो बेटा 4% का मतलब होगा 30 रुपया। अगर हम 30 रुपया कम करेंगे तो 30 रुपए की कमी जो हो रही है वो 150 पर कितने परसेंट की है ये आप निकालोगे ना, तो यहां से भी ये जो आंसर है वो निकल आएगा 20% का। 30 रुपए की कमी 150 पर कितने परसेंट है, तो यहां से भी जो आंसर है वो 20% आ जाएगा। आप रुपए से भी सवाल का आंसर लगा सकते हैं और परसेंटेज से भी लगा सकते हैं। मैंने इसे परसेंटेज से लगाया था, आप रुपए से भी लगा सकते हो, ठीक, बिल्कुल दोनों तरीके हैं हमारे पास। और इस सवाल का जो आंसर है बेटा वो 25 है, सबका आंसर आ चुका है, बढ़िया आसान सवाल था। आगे वाले सवाल पे चलो बेटा, क्वेश्चन नंबर 12 पर, ठीक, क्वेश्चन नंबर 12 पे आ जाओ फटाफट बेटा, सभी लोग क्वेश्चन नंबर 12 पे आओ। और क्या बोल रहा है, विनोद एक वस्तु को 45% लाभ पर आकाश को बेचता है, आकाश उसे आगे बेचता है, 10% घाटा ले लेता है। बताओ दोनों को मिलाकर ओवरऑल क्या हुआ, प्रॉफिट या लॉस? दोनों को मिलाकर ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस कितने परसेंट का हुआ?
ठीक है, तो ये बेटा ये तो सक्सेसिव वाली बात है ना, पहले 45% बढ़ाया, बाद में 10% घटा दिया, है ना। तो ओवरऑल क्या हुआ बेटा, ओवरऑल के लिए वो वाला फॉर्मूला लगा दो ना, ओवरऑल के लिए बेटा वो वाला formula x plus y plus x y upon hundred. बताओ पहले 45% लाभ लिया है, फिर 10% घाटा लिया है, यानी माइनस का 10 और माइनस का आएगा 45 गुणा 10 बटा में 100। सॉल्व कराएंगे, यहां से होता आ रहा है 35, यहां से 4.5 आ रहा है, घटाओगे 30.5 आ जाएगा। 30.5% का फायदा हुआ है, यानी ऑप्शन सेकंड लगा रहे हैं, 30.5% का फायदा हुआ है, ऑप्शन सेकंड लगा दे रहे हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 12 जो है ना बेटा, ये क्वेश्चन नंबर जो 12 है मेरे प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन नंबर 12 में आपको सक्सेसिव मेथड लगाना है, सक्सेसिव मेथड लगाना है, यहां पर कुछ खास बड़ी बात नहीं है, है ना। तो पहले आपने 45% बढ़ाया है, लाभ लिया है, फिर आपने 10% घटाया, मतलब घाटे में बेचा है, ला हानि ली। क्लियर भाइयों? हाँ, 30.5 इस सवाल का आंसर लग जाएगा, 30.5 इस सवाल का आंसर लग जाएगा बेटा। आगे वाले सवाल पे चल रहा है, ये वाला सवाल सभी लोग बताओ, सबको इस तरह का सवाल खूब कराए गए क्लास के अंदर, इस तरह के सवाल खूब कराए गए बेटा सभी को, जल्दी से बताओ। बोलो बच्चों, एक सामग्री को 600 रुपए में खरीदा गया है, अगर तीन चौथाई को 10% लाभ पर बेचा होता, शेष को 20% नुकसान पर बेचा होता, तो उसे टोटल में क्या होता, टोटल में कितने परसेंट का लाभ या हानि होता? तो भैया कई कई बार बताया हमने, तीन चौथाई सामान बेचने का मतलब है उसके पास सामान कुल मिला के 4 है, उसमें से उसने पहले 3 बेचा है फिर 1 बेचा है, है ना। अब बताओ जो पहले तीन चौथाई बेचा था उस पर 10% का लाभ लिया, गुणा कर दो, 30 हो गया। शेष को 20% घाटे यानी माइनस बीस का गुणा कर दो तो माइनस बीस हो गया। अगर मैं इन दोनों का ओवरऑल कराऊंगा तो यहां प्लस दस आएगा। बताओ 4 में क्या गुणा करें कि 10 हो जाए, 4 में क्या गुणा करें बेटा 10 हो जाए, तो आप कहोगे सर 2.5% का लाभ हुआ है टोटल, टोटल 2.5% का लाभ हुआ है। टोटल में जो लाभ हुआ है बेटा वो 2.5% का हुआ है, यानी 2.5% का। ठीक है, बिल्कुल बेटा बिल्कुल 2.5% का इस सवाल का आंसर लग जाएगा और ऑप्शन नंबर सी हम लगाएंगे, ऑप्शन नंबर सी लगा देंगे, ऑप्शन नंबर सी हम इस सवाल का जो आंसर है वो लगाएंगे और 2.5% इस सवाल का आंसर लग जाएगा। क्लियर बच्चों, बढ़िया बात समझ आ गई।
सभी को मेरी बात क्लियर हो गई बेटा, सभी को मेरी बात क्लियर हो गई है। और क्वेश्चन नंबर का आंसर हो गया ढाई। ठीक, क्वेश्चन नंबर चौदह बताओ बेटा। आज की क्लास में हम पंद्रह सवाल करने वाले हैं, ठीक है। आज की क्लास में हम बेटा पंद्रह सवाल करने वाले हैं, ठीक है। और ये है क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह बताइए, विक्रेता को पता चलता है कि दस परसेंट माल खराब हो चुका है, बाजार में बिल्कुल नहीं बेचा जा सकता है। अच्छा जी, बचे सामान का मूल्य कितने परसेंट बढ़ा दें ताकि खराब सामान के कारण भी होने वाली हानि की क्षतिपूर्ति हो जाए। क्षतिपूर्ति का मतलब है फिर से सामान उतना ही का ही बिके। हम रेट कितना बढ़ा दें ताकि रेट फिर से उतने का ही बिके, है ना। बताओ बेटा, दस परसेंट माल हो गया है खराब, लेकिन हमसे कह रहा रेट कितना बढ़ा दें जिससे जो मूल्य, जो क्षति हुई है वो उसकी पूर्ति हो जाए। ये बहुत आसान सवाल है बेटा, याद करो आपने वो सवाल पढ़ा है कि किसी चीज का मूल्य कम करने पे खपत कितनी बढ़ा दें, लंबाई कम करने पे चौड़ाई कितनी बढ़ा दें ताकि क्षेत्रफल समान रहे। ये वही तो सवाल है। कह रहा है टोटल बिक्री का जो रेट है वो समान रहे, माल खराब हो गया तो रेट कितना बढ़ा दें, है ना। तो भैया 10 परसेंट माल खराब हुआ, इसका मतलब होता है एक बटे दस, तो 10 में एक कम हुआ ना, एक बटे नौ कर दो आप, बढ़ा दो। एक बटा नौ का मतलब हो गया ग्यारह, एक बटा नौ परसेंट बढ़ा दें। ग्यारह एक बटा नौ परसेंट बढ़ाने का मतलब हो गया ऑप्शन डी लगा दो। ग्यारह एक बटा नौ परसेंट का मतलब है मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए और यही सवाल का आंसर बन जाएगा। बिल्कुल भाई, बिल्कुल बेटा, है ना, बिल्कुल भाई ऐसा कर सकते हो, वरना सौ मान लो ना, सौ किलो सामान में से बचा नब्बे किलो, लेकिन तुम्हें बेचना को सौ के रेट पर है ना, तो नब्बे को सौ के रेट पे बेचना, बड़ा बढ़ाया कितना है, दस बढ़ा दे नब्बे में, ऐसा भी कर सकते हो। तो अभी तुम्हारा जो आंसर है वो यही हो जाएगा। बहुत आसान वाला सवाल था, इसमें कोई खास बहुत बड़ी बात नहीं थी। और क्वेश्चन नंबर जो पंद्रह है बेटा, ये आसान वाला सवाल है, इसको ये तो तुम्हें खूब कराया जा चुका है। इन दोनों का डिफरेंस आ रहा है दस बटे में आएगा चालीस और इंटू में करोगे हंड्रेड, और यहां से तुम्हारा आंसर बन जाएगा भाई, यहां से तुम्हारा आंसर बन जाएगा कि लाभ जो हुआ है वो कितना हो रहा है, पच्चीस परसेंट का हो रहा है। जो नहीं सॉरी लाभ नहीं हो रहा होगा क्योंकि खरीदे तीस है बेचे चालीस, तो हानि हो रही है बेटे, हानि हो रही है पच्चीस परसेंट, लाभ नहीं हो रहा है बेटा, लाभ नहीं हो रहा है, हानि हो रही है। अच्छा ये कैसे पता करते हैं हानि हो रही है कि लाभ हो रहा है? देखो कह रहा है तीस का लागत मूल्य, खरीदे तीस है बेचे चालीस है, अगर तुम कम सामान खरीदो और ज्यादा बेच दो तो घाटा हो जाएगा ना, कम सामान खरीदो और ज्यादा बेच दो तो हानि हो जाएगी ना, इसका मतलब है हानि हुई है पच्चीस परसेंट। देखो बेटा पच्चीस परसेंट में दो ऑप्शन हमें दिख रहे हैं, एक लाभ में भी दिख रहा है और एक हानि में भी दिख रहा है, एक लाभ में भी है और एक हानि में भी है, पर आंसर कौन सा लगाओगे ये डिपेंड करेगा, ठीक है। आंसर बेटा कौन सा लगाओगे ये ध्यान रखना, हानि में आंसर लगेगा, लाभ में आंसर नहीं लगेगा।
क्लियर हो गई बात? सभी को मेरी बात क्लियर है? और यही बेटा आज की क्लास का आखिरी सवाल है। इसके बाद हमारी क्लास जो है वो यहीं पे बंद होगी। मैं आपसे विदा लूंगा आज की क्लास के लिए, ठीक है। और अगली क्लास में हम फिर मिलेंगे प्रॉफिट लॉस के अच्छे सवालों के साथ। हम और हाजिर होंगे आपके लिए, नए नए सवाल ढूंढ कर आपके लिए लेकर आएंगे, ठीक है। और तब तक के लिए आप सभी लोग खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई करते रहिए और मिलेंगे अगली क्लास में।